बिस्मिल्ले रख्माने रहीम, असलाम अलेकूम। आज मैं आपको बनायता सीखाऊंगी चिकन टिक का मीनी पीटसास। चिकन टिक का बनाने के लिए हमें जो चीजे चाहिए। चिकन लिया है बॉनलेस क्यूब्स में कटा हुआ। लेमन जूस चाहिए होगा, सोया सॉस, नमक, सुर्ख मिर्च, कुटी और लाड मिर्च, कार्लिक पेस्ट या पाउडर, कैचप, गरम मसाला, तेल, चिली सॉस और एक कोईला लेने चाहिए। धुआ देने के लिए। और पीजा डो बनाने के लिए मैं जो चीज़े चाहिए, प्लेन फ्लावर, नमक, चीनी, बेकिंग पाउडर, येस्ट, ओल, अंडा, और दूद। तो हाँ चलें देखते हैं इसे बनाना कैसे है। एक बोल में प्लेन फ्लावर लें, उसमें नमक, चीनी, बेकिंग पाउडर, येस्ट, टाल के अच्छी से मिक्स कर लें। उसके बाद ओल, दूद, और अंडा। डाल के अच्छी से मिक्स कर लें। और इसे नीम गरम पानी के साथ अच्छी से गूंद लें। और फूलने के लिए 2-3 गंटे के लिए रूम टेपरेचर में रखतें। कवर करके चिकन टिका बनाने के लिए और चिकन में नमक टालिए। तो मिर्च टाल दे, कोटी लाल मिर्च टाल दे, कार्लिक पाउडर, गरम मसाला, तेल, चिली सास, केचप, लेमन जूस, और सोया सास। सब चीज़ डालके इच्छे से मिक्स कर लें और साइट पे रखतें। पैन लीजिए। रेम ओन करें। और मेरिनेटिड चिकन का मिक्स्चर पैन में डालतें। थोड़ा से पाने डालके मिक्स कर लें। और कवर करके 20 से 25 मिनित तब पकने के लिए रखतें। वीच-वीच में हिलाते रही रही रहा। जब पक चाहे तो सारा पानी को सुखा लें। और कोईला गरम कर लें। कोईला गरम हो जाए तो उसको फोईल में चिकन के मिडल में रखें। उपर से एक चमच ओईल डालके कवर कर दें। और उसको चिकन को दुआ दे दे। जब स्मोक खतम हो जाए तो कोईले को निकाल दें। आटे के चोटे चोटे बोल्स बना लें। और हाथ की मदद से रोल कर लें। आज में पीज़ा मंशीन में बना रही हूं।ब आप चाहिए तो ओवन में बना सकते हैं। पीज़ा आटे रोल पीज़ा दो मशीन में लखें। ज़ा लें। पीज़ा सोस की आप चाहें तो सबसियां भी ले सकते हैं अपने पसंद की अच्छा यहां पीजा पे चिकिन डाल दें कम या जादा आप अपने पसंद से डाल सकते हैं किसी को कम पसंद आता है किसी को जादा चिकिन पसंद आता है तो यहां में जादा डाल रही हूं क्योंकि हमें जादा पस के लिए बेस्ट होती है मैं वही रेक्मेंट करूंगी आपको उसके बाद पीजा मशीन में बेग कर लूँगी अगर आप ओवन में बनाना चाहते हैं तो मीनी पीजा को ओवन में रखे गैस मार्क 5 पे 5-10 मेंट के लिए बना लीजिएगा पीच पीच में देखते रहें लेजिए मज़ेदार मेनी पीजा स्यार है जरूर बनाएं और बताएं कि आपको रेसिपी कैसे लगी अच्छी लगी तो लाइक करें कमेंट करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्स वाचिंग तुला हाफीज